तो मंदिर इड़ाय जाने पर बीजेपी के आरोपों पर कॉंग्रेस का पलटवार भी आया कॉंग्रेस प्रदेश रदेक्षि गोविन सिक्ड टास्वरा ने पलटवार करते हुए कहा कि बीजेपी आरसेस के लोग गलत प्रचार कर रहे हैं कॉंग्रेस पर मंदिर तोड़ने का आरोप लगाना गलत है बीजेपी धार्मिक भावनाओं को बढ़काने का काम कर रही है पार्टी और राजनितिक रोटियां सेखने का काम करते हैं और धार्म विशेश को टार्गेट करके एक धार्मिक उन्माद भैला करके अपने बोट बैंक बढ़ाने की कूचेश्टा करते रहते हैं यदा कदा वो सभल भी हो जाते हैं ये जनता पार्टी का मंडल अद्देक्स और तमाम पारसत 2018 से लेकर के इस अतिकर्मन को या इस मंदिर को अटानी की बाते कर रहे हैं तो फिर उनका सर्वसमत्ती से बोड है एक मेंबर है कांग्रेस का तो उसके बावजोत उनके अद्देक्स की अद्देक्सता में ये जो निरने करके और जो राजगट के अंदर हटाया गया मंदिर उसके लिए पूरी तरीके से भारतिये जनता पार्टी और उनकी नगरपाली का मंदल पूर्टया दोसी है जो करोली में दुर्गटना हुई दुर्भाग्यपुर्ण है लेकिन जिस प्रकार से धार्मिक उन्वाद फैला करके दरम संप्रदाय के लोगों को धार्मिक आदार के उपर जाती विशेश के आदार के उपर वर्ग विशेश के उपर बाट करके और अपनी राजनितिक रोटियां सेकने की कूचेश्टा कर रहे हैं मैं धन्ता के अंध्याय में धन्ता के साथ हूँ राजगा नगरपादी क्या बीजेवी क्या बोर्ड है पूरा-पूरा 35-34 में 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 बीजेवी के हैं बीजेवी के बोर्ड ने फैसला किया है कि हम गोड़ पत्व को भणाएंगे अब जो शंकेंट चाहा चोटा बन है और बीज़बान रहती है उसको दूर करने के लिए उन्होंने इस परका क्या प्रमा दस्ताव दिया मैंने उन्हें में समझा था कि नहीं सालों से 45 सालों से तो मैं इस नाजगर्मा आता रहता हूं और तरफटी में जिरा हूं कि इसके बावजूद भी हाला देजी शंती आरी है आप लोग इस वारे वो तो अब नहीं ने पारसर बने हो और नहीं उम्मर के बने हो आपके सब्सक्राइब करते हैं इस आप हमारे प्रस्ताव को वापिस लें तो में बहुत बड़ी कुशियों और प्रसंतर जाएं